स्वागदा आपकवरेक के बाद तिरपनुए भारती अंतराश्टी फिल्म महुसव का शुभारम आज गोवा में होगा फिल्मों के महाकुम में देश दुनिया के फिल्म जगत के दिगज शामिल होंगे इफ़ी में कई देशी और विदेशी फिल्मों की स्क्रीनिंग होगी तो मास्टर क्लास सेशन से लेकर कई और बड़े आयुजन भी होंगे 9 दिन तक चलने वाले फिल्मों सव में 89 देशों की कुल 280 फिल्में दिखाई जाएंगी भारती ये पैनोरेमा वर्ग में 25 फिचर फिल्में और 20 गैर फिचर फिल्में दिखाई जाएंगी अंतराश्ट्रिय वर्ग में 183 फिल्में प्रदर्शित की जाएंगी दुनिया भर की सिनेमा की खास और चुनिंदा फिल्मों के आनंद का उत्सव मनाने के लिए गोवा पूरी तरह सच चुका है 53 अंतराश्ट्रिय फिल्म महोत्सव का उदेश दुनिया भर के फिल्म निर्माताओं को अपनी प्रतिभा का प्रदर्शित करने और सिनेमा की उत्कृष्टता को सामने लाने के लिए एक साजहा मंचुका दान करना है इफ़ी के 53 अंतराश्ट्रिय फिल्म आल्मा एंड आसकर से होगी जिसे आइनॉक्स में प्रदर्शित किया जाएगा अल्मा एंड आसकर का निर्देशन आस्ट्रिया इनिर्देशन टायजर बर्दर ने किया है ये एक बायो पिक है ये शांदार फिल्म कलाकार अल्मा मलहर और आस्ट्रिया के चित्रकार आसकर को कोश्का के रिष्टों पर आधारित है तो फिल्म फेस्टिवल में RRR से लेकर The Kashmir Files और Lost जैसी कई फिल्मों की स्क्रिनिंग की जाएगी इस बार फिल्म फेस्टिवल में बंगाली फिल्म महानन्दा, हिंदी फिल्म Three of Us, The Storyteller और मेजर सिया सहित कई फिल्मों की स्क्रिनिंग की जाएगी विहार से देश के 19 राज्यों से चुने गए 18-35 वर्ष के भविशिके 75 प्रतिभाशाली युवा, इफ़ी के 53 संस्क्रण में विशेश अतिती के रूप में शामिल होंगे फिल्म बजार में हमने बहुत सारी नहीं चीजें इस बार प्रियास किया है कि वो एड हों, जहां जो नामी पप्लिशर्स हैं, वो अपनी नॉवल्स को और अपनी स्टोरीज को प्रमोट को और पिछ कर सकते हैं, फिल्मेकर्स के दौरां, क्योंकि आजकल काफी फिल्में ज फिल्में जो पांच टीमें हैं वो बनाएंगी और उन फिल्मों को हम शौर्ट्स टीवी यूके का प्लैटफार्म है उस पर भी दिखाएंगी और उसका जो बिहेंड दा सीन्स है वो भी हम काफी 25 जार स्कूलों को आसपास बच्चें को दिखाएंगे ताकि बच्चे इस स प्रेरित हों और फिल्मेकिंग को अपना एक कैरियर अपना सकें इस बार इफ़ी में कंट्री इन फोकस के रूप में फ्रांस को शामिल किया गया है कंट्री फोकस खन के अंतरगर्थ फ्रांस और उसकी सिनेमाई उत्कृष्टता की योगदान का जश्न मनाया जा रहा है कं देशों, राजियों और फिल्म संगर्षनों के पवेलियन समुद्र के पास बहुत ही खूबसूरत सेरगाह में स्थापित किये जा रहे हैं बॉलिविड स्थार्ग अजे देवगन की फिल्म द्रिश्यम टू की अंतराश्ट्रे फिल्म महोटसव में एक विशेश स्क्रीनिंग होगी तो वहीं आम जनता के लिए बड़े परदे पर हर रोज कुछ ब्लॉगबस्टर फिल्में देखने को मिलेंगी अपने सहयोगी मुनमुन और श्यामा के साथ शहला निगार डीडी न्यूस के लिए पंजी गोवा से